दोस्तों, दांत खुजली देखने में किसी जख्म की तरह नज़र आता है और ये संक्रमण तेज़ी से फैलता भी है। यह हमारे स्किन में लाल या भूरे रंग में उभरा हुआ नज़र आता है। दाद एक ऐसा फंगल इन्फेक्शन है जो पैर, हाथ, गर्दन और बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स में भी हो सकता है। फंगल इन्फेक्शन का समय रहते इसका इलाज कराना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ये फैल गया तो इसमें फुंसी हो सकता है और उसमें पस भी भर सकता है। इसलिए अगर आप दाद या खुजली से पीड़ित हैं तो इसका जल्द से जल्द इलाज करवाएँ। आज हम आपको दांत के इलाज के लिए बहुत ही आसान और प्रभावी घरेलू उपचार बता रहे हैं। दाद और खुजली के लिए नारियल तेल, गंधक और कपूर का मिक्सचर बहुत ही कारगर उपाय माना जाता है। अफेक्टेड एरिया पर लगाने से बहुत जल्दी दाद और खुजली में राहत मिलती है। दाद खुजली से छुटकारा पाने के लिए बाहरी रूप से इस्तेमाल की जाने वाली ये अच्छी तरह से टेस्टेड दवाइयों में से एक है। दूसरा उपाय है नीम के पत्ते और हल्दी। दाद और खुजली के लिए नीम के पत्ते किसी रामबाण इलाज से कम नहीं है। नीम के पत्तों को पीसकर पेस्ट बना लें और उसमें चुटकी भर हल्दी मिलाकर अफेक्टेड एरिया पर लगाने से दांत को जल्दी ठीक होने में मदद मिलता है। या फिर आप हल्दी का लेप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी एक नई कई मर्ज की दवा है। हल्दी का एक टुकड़ा लेकर उसको पानी में मिलाकर पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को दांत के अफेक्टेड हिस्से पर लगाएँ। जब ये पेस्ट सूख जाए तो ऊपर से हल्दी के पेस्ट की दूसरी लेयर लगाएँ। कुछ ही दिनों में दांत गायब होना शुरू हो जाएगा। इस नुस्खे को अगर आप एक हफ़्ते तक लगातार अपनाएँगे तो पूरी तरह से दांत खाज खुजली ठीक हो जाएगा।